दोस्तों नमस्कार, MGV Study Point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों कंप्यूटर का ऑनलाइन टेस्ट आज हुआ है। यदि आपने ये ऑनलाइन टेस्ट नहीं दिया तो भी आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इसमें कंप्यूटर से संबंधित कुल 25 क्वेश्चन है जो यूपीपीसीएल की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट भी है। दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन का कारण सहित आपको उत्तर बताएंगे, पूरी तरह से एक्सप्लेन करेंगे कि इसका ये उत्तर कैसे आया। इसलिए सभी क्वेश्चंस को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लगे, पसंद आ जाए तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। यदि आप चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों क्वेश्चन से शुरू करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है कि एक कंट्रोल पैनल में विकल्प द्वारा स्क्रीन का रेजोल्यूशन और फॉन्ट हम चेंज कर सकते हैं। हम जो सामान्यतः एक स्क्रीन देखते हैं उसको डेस्कटॉप कहा जाता है। जब वो विंडो से स्टार्ट यानी ऑन कर लेते हैं तो उसको बैकग्राउंड बोलते हैं। उस पर छोटे-छोटे आइकन्स जो हमें दिखाई देते हैं, फोल्डर्स, उनको आइकन बोलते हैं। ये जो पूरी कंप्लीट स्क्रीन हमें दिखाई देती है इसको स्क्रीन का रेजोल्यूशन बोलते हैं, जो पिक्सल्स में हमें दिखाई देता है। इसकी जब भी हमें सेटिंग करनी हो, इसके स्क्रीन सेवर या जैसे ये बैकग्राउंड हमें चेंज करना हो तो ये टोटल हमें कंट्रोल पैनल में जाना होता है और वहाँ जा कर के पर्सनलाइजेशन एंड अपीयरेंस पर क्लिक करेंगे तो हमें ये सब मिल जाता है। यूजर अकाउंट दो तरह के होते हैं, स्टैंडर्ड अकाउंट और एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट। यहाँ से हम अकाउंट की सेटिंग कर सकते हैं अंदर जा कर के। एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो पूरे कंप्यूटर की सेटिंग कर सकता है, जबकि स्टैंडर्ड जिसको लिमिटेड अकाउंट भी बोलते हैं वो केवल अपने खाते की सेटिंग चेंज कर सकता है। सिस्टम और सिक्योरिटी में जैसे फायरवॉल, एंटीवायरस, ये इस तरह की सेटिंग्स हम वहाँ पर कर सकते हैं। अभी अपने क्वेश्चन का आंसर भी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न स्टेटमेंट पर आप विचार कीजिए। स्टेटमेंट नंबर वन है कि वोलेटाइल मेमोरी में पावर ऑफ होने के बाद भी डेटा स्टोर रहता है, और स्टेटमेंट टू कहता है कि सीडीआर यानी compact disc recordable optical disc का उदाहरण है। तो दोस्तों सेकंड स्टेटमेंट तो सही है, सीडी और डीवीडी ऑप्टिकल डिस्क के श्रेणी में ही आती है, जबकि फ्लॉपी और हार्ड डिस्क मैग्नेटिक डिस्क की श्रेणी में आती है। लेकिन वोलेटाइल मेमोरी, वोलेटाइल का मतलब होता है अस्थायी या टेम्परेरी, तो इसमें डेटा तभी तक रहता है जब तक विद्युत सप्लाई हो। जैसे ही सप्लाई ऑफ हो तो इसमें डेटा भी चले जाते हैं। यानी स्टेटमेंट वन जो है वो इनकोरेक्ट है, स्टेटमेंट टू जो है वो करेक्ट है।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, विंडो टेन में फंक्शन की एफ फाइव के द्वारा हम क्या करते हैं? तो एफ फाइव रिफ्रेश करने के काम आती है, आपने भी देखा होगा। माउस से भी रिफ्रेश कर सकते हैं और नहीं तो विंडो अगर ओपन कर रखी है अपन ने तो जो एक्टिव विंडो अपनी है हम एफ फाइव प्रेस करेंगे तो वो रिफ्रेश होगी। और आइटम का नाम बदलने के लिए एफ टू होता है, कोई फाइल या फोल्डर है एफ टू प्रेस करेंगे तो रीनेम का ऑप्शन आ जाता है। हेल्प एंड सपोर्ट सेंटर जो है ये एफ वन से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में थिसोरस क्या है? थिसोरस को हिंदी में बोलते हैं समानार्थी शब्द, यानी हम किसी वर्ड को समझ नहीं पाए थे तो इंटरनेट पर हम उसका सिमिलर वर्ड ढूंढते हैं ना, वही माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक फैसिलिटी दे दी और वो है थिसोरस। सपोज that कि हम नहीं समझ पाए प्रोटेक्शन क्या होता है, तो जब भी हम इसमें थिसोरस पर क्लिक करके प्रोटेक्शन शब्द लिखेंगे ना तो प्रोटेक्शन से रिलेटेड वो सारे शब्द हमें दिखा देगा, जैसे सिक्योरिटी, सेफ्टी, गार्डिंग, शील्डिंग। तो किसी एक वर्ड से हम समझ जाएंगे कि प्रोटेक्शन शब्द का मतलब क्या है। तो सिमिलर मीनिंग वर्ड आएगा, समान अर्थ वाले शब्द, थिसोरस एक ऑप्शन दिया है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक इनकमिंग मेल प्रोटोकॉल है जबकि दूसरा आउटगोइंग मेल प्रोटोकॉल है। देखो ये मैं पहले भी करवा चुका हूँ। हम इंटरनेट पर मेल भेजते हैं तो टीसीपी और आईपी यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये प्रोटोकॉल हम यूज करते हैं। और मेल में कई तरह के प्रोटोकॉल होते हैं। यदि अपना निजी अकाउंट है तो पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है। यदि हमारा कोई बिजनेस अकाउंट है तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज, आईमेप जो होते हैं इनका अपन प्रोटोकॉल यूज करते हैं। लेकिन यदि आउटगोइंग यानी जो जा रही है मेल उसके लिए बात करें तो एस एम टी पी है, यानी P O P incoming mail के लिए है और S M T P simple mail transfer protocol ये आउटगोइंग मेल है। यानी हम जब किसी को मेल भेज रहे हैं तो वो एस एम टी पी के थ्रू जाती है। इनकमिंग है तो ये डिसाइड करेगा मेल कि मेल किसकी है। यदि पर्सनल है तो पी ओ पी आएगा, निजी अकाउंट है तो, और आई पी ओ पी का यूज करेगा। और यदि किसी का बिजनेस अकाउंट है तो वो इंटरनेट एक्सचेंज का उपयोग करेगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, एक्सेल में निम्न में से कौन सा एक वैध फॉर्मूला है? देखो फॉर्मूले जितने भी होते हैं सभी बराबर के निशान से शुरू होते हैं, इसलिए ए तो हो नहीं सकता, फिर बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। यानी किसी संख्या की हमें पावर करनी हो ना तो इसके लिए वो दोनों संख्याएं इस तरह से लिखी जाती है कि बीच में कोमा होता है। हालांकि इस पावर का मतलब ये है कि हम दो की पावर पाँच करना चाह रहे हैं, ये भी ध्यान रखें। यानी हम टू की पावर फाइव करना चाह रहे हैं तो उसको कैसे लिखा जाएगा, ऐसे भी पेपर में क्वेश्चन आ सकता है। और याद रखें एक्सेल में सभी फॉर्मूले बराबर के निशान से स्टार्ट होते हैं तो बराबर का निशान तो उसमें होना ही चाहिए, ठीक है। हाँ, इसमें देखिए यदि पाँच कोमा दो लिख देते हैं हम तो इसका मतलब होता है हम पाँच की स्क्वायर करना चाह रहे हैं।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि जब कोई भी ईमेल अधूरा रह जाता है तो आमतौर पर अपने आप सेव हो जाता है। दोस्तों आप ईमेल लिख रहे थे, चलते चलते आप एग्जिट हो गए, आपने सेव किया ही नहीं। जब भी कोई आप मेल अधूरा छोड़ देते हैं, आप वहाँ से एग्जिट हो जाते हैं तो ईमेल ऑटोमेटिक उसको सेव करता है और वो ड्राफ्ट में चला जाता है। किसमें सेव होगा? ड्राफ्ट में सेव होगा, ठीक है। जंक और स्पाम जो होते हैं ये अनवांटेड मेल्स होते हैं और ट्रेस होते हैं डिलीट किए हुए मेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक टोपोलॉजी का प्रकार नहीं है? टोपोलॉजी होती है पांच प्रकार की, बस, रिंग, स्टार, मेश और हाइब्रिड। कार नाम की कोई टोपोलॉजी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनवांटेड मेल्स क्या कहलाते हैं? अवांछित मेल जो होते हैं उनको स्पैम बोलते हैं अपन, और ऑटोमेटिक ये ब्लॉक मेल की श्रेणी में भी चले जाते हैं यदि आपने मेल में सिक्योरिटी ऑन कर रखी है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक मान्य सर्च इंजन होता है? देखो वेब ब्राउजर अलग चीज़ होती है, सर्च इंजन अलग चीज़ होती है, इसको आप समझने की कोशिश करें। वेब ब्राउजर केवल एक प्लेटफॉर्म है जो हमें इंटरनेट एक्सेस करने का एक माध्यम प्रदान करते हैं। उनमें आगे वो किसी सर्च इंजन का यूज करते हैं, जो सर्च इंजन भी होस्ट की तरह वर्क करके सूचनाओं को सर्च करके लाता है। और सर्च इंजन भी तीन काम करता है, वो भी ध्यान रखना, आगे क्वेश्चन आएगा उस पर बात करूंगा मैं। तो गूगल, बिंग और याहू ये सर्च इंजन के प्रकार है, याद रखें, लेकिन हम इसके चारों ऑप्शन पर ही बात करेंगे। क्रोम, फायरफॉक्स और सफारी ये वेब ब्राउज़र के प्रकार है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की श्रेणी में आएंगे। विंडो, लाइनक्स और यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार है। ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम सोशल मीडिया की श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि एक वेबसाइट का top level domain dot O R G है, ये वेबसाइट किससे संबंधित है? एक वेबसाइट का जो कंप्लीट you R L होता है वो चार और पांच भागों से मिलकर बनता है, जिसमें सबसे पहले आता है प्रोटोकॉल, उसके बाद में आता है डोमेन, फिर आता है सब डोमेन और उसके बाद में top level domain. Top level domain होते हैं जैसे dot G O V, dot in, dot E D U, website के लास्ट में लगते हैं ना, ये टॉप लेवल डोमेन कहलाते हैं। ये यूँ संकेत करते हैं कि ये वेबसाइट किस प्रकार की है। तो डॉट ओ आर जी का मतलब है कोई ऑर्गेनाइजेशन है, यानी किसी संगठन से संबंधित है। जैसे डॉट कॉम लगा हुआ है, इसका मतलब कोई कमर्शियल साइट है, वाणिज्यिक साइट है। डॉट ई डी यू यानी एजुकेशन है, डॉट जी ओ वी यानी सरकारी वेबसाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर से संबंधित शब्द यूएसबी का पूरा नाम क्या है? तो यूएसबी पोर्ट आजकल कंप्यूटर में आता है और पूरा नाम होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। एक बस होती है और यूनिवर्सल यानी पेन ड्राइव और डेटा केबल किसी भी तरह के या कितने भी उसमें ऐड कर लो। बस का मतलब यही होता है कि उसमें एक ही केबल पर अनेक डेटा हम ऐड कर सकते हैं। यूनिवर्सल सीरियल बस पूरा नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विंडो टेन में विंडो डिफेंडर क्या है? रियल टाइम एंटीवायरस है।
यानी इनबिल्ट फीचर उन्होंने दिया है जो रियल टाइम, यानी जब भी इंटरनेट चालू करते हैं, जब भी कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं हम, तो ये ऑटोमेटिक बैकग्राउंड में रन करता रहता है और कंप्यूटर को वायरस से प्रोटेक्शन देता है। तो रियल टाइम एंटीवायरस होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा शब्द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से नहीं है? ये तो बहुत ईजी है ना। क्लिप आर्ट, छोटी छोटी पिक्चर्स होती है, ग्राफिक्स जो पहले से उसमें सेव रहती है। हेडर फुटर, पेज के प्रत्येक भाग पर हम पेज नंबर, लेसन का नाम, ये चीज़ें रिपीट करते हैं। बुकमार्क और हाइपरलिंक ये भी हो गया, कनेक्ट करना किसी चीज़ को, लोकेशन सेव करना। प्रेजेंटेशन नहीं है, ये किससे संबंधित है? पावर पॉइंट से संबंधित नाम है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सेंटर अलाइनमेंट की शॉर्टकट की क्या है? अलाइनमेंट होती है चार तरह की, लेफ्ट, राइट, सेंटर और जस्टिफाई। अलाइनमेंट का मतलब होता है सेट करना, ठीक है। जस्टिफाई की जे, लेफ्ट की एल, राइट की आर और सेंटर की कंट्रोल प्लस ई होती है। यानी हम कंट्रोल टेक्स्ट को सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस ई प्रेस कर देते हैं तो वो बिल्कुल सेंटर में अलाइन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से क्लाउड स्टोरेज कौन कौन से है? देखो क्लाउड स्टोरेज को बोलते हैं एक तरह से ऑनलाइन स्टोरेज। तो गूगल ड्राइव, वन ड्राइव और ड्रॉप बॉक्स, ये तीनों ऑनलाइन स्टोरेज के हैं जहाँ डॉक्यूमेंट सेव कर सकते हैं। मोस्टली आजकल गूगल ड्राइव का बहुत अधिक उपयोग हो रहा है क्योंकि ये एंड्रॉयड का बनाया हुआ है और मोबाइल का सिस्टम है। वन ड्राइव जो है ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का है और ये आपको कंप्यूटर में विंडो के साथ मिलेगा, ठीक है। क्रोम, सफारी इनके बारे में बात कर चुके हैं, वेब ब्राउजर है। अमेजोन, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट ये ऑनलाइन शॉपिंग साइट है और ये सोशल मीडिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में केवल सेलेक्टेड स्लाइड का ही शो हमें करना है तो इसके लिए क्या होगा? इसके लिए है ना, देखो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में स्लाइड शो चार तरह से होता है, जो चारों ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। Slide show start from the beginning, तो इसका मतलब होता है आपने जितनी स्लाइड बनाई थी सभी स्लाइड को एक साथ शो करना चाह रहे हैं हम। एक से जैसे बीस बनाई थी तो एक से बीस तक। Slide show from clone current slide, हमने बीस नंबर स्लाइड पे कुछ ट्रांजिशन और एनिमेशन ऐड किए हैं। हम ये देखना चाहते हैं कि वो एनिमेशन कैसे ठीक ठाक सेलेक्ट हुए कि नहीं, तो केवल एक ही स्लाइड को देख सकते हैं। ब्रॉडकास्ट स्लाइड शो, यानी इसमें आती है वो कि हम जिस स्लाइड को देखना चाहते हैं तो दूर बैठे हम उसको रिमोट कंट्रोल भी कर सकते हैं। और कस्टम स्लाइड शो में आता है केवल सेलेक्टेड स्लाइड, जैसे हमने बीस स्लाइड थी बनाई थी, लेकिन हम चाहते हैं कि एक, पाँच, सात और नौ बस यही शो हो तो उतनी ही होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो एंड्रॉयड है मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम, और ये भी याद रखें अलग अलग तरह से होते हैं, जैसे एप्पल का है तो इंक ऑपरेटिंग सिस्टम है उनका भी मोबाइल में अलग याद रखें, जबकि विंडो, मैकिनटोश ऑपरेटिंग सिस्टम और यूनिक्स ये सभी डेस्कटॉप के ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 में सेव की गई फाइल का एक्सटेंशन नाम क्या है? डॉट डी ओ सी एक्स होता है। 2007 और 3 में डॉट डी ओ सी था, अब dot D O C X आने लग गया है। एक्सेल वाली में dot X L S X होता है और पावर पॉइंट वाली में डॉट पी पी टी एक्स होता है। माइक्रोसॉफ्ट की फाइल को डॉक्यूमेंट, एक्सेल की फाइल को वर्कबुक और पावर पॉइंट की फाइल को प्रेजेंटेशन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेटा जिस स्पीड से नेटवर्क में स्थानांतरित होते हैं उसे क्या कहते हैं? डेटा की स्पीड कहते हैं, और वो बिट्स पर सेकेंड यानी बीपीएस में होती है। हालांकि आजकल नेटवर्कों की क्वालिटी अच्छी है तो वो एमबीपीएस और केबीपीएस में स्पीड भी चलती है। जिस सिस्टम से वो ट्रांसमिशन होता है उसको नेटवर्क बैंडविड्थ कहा जाता है, नेटवर्क की चौड़ाई कहा जाता है, और कई तरह के होते हैं। अपने वर्तमान में वाइड बैंड यानी ब्रॉडबैंड सबसे अधिक काम में लिया जाता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि एक प्रकार का, सॉरी, कौन सा एक एंटीवायरस का प्रकार नहीं है? देखो क्विक हील और मैकफी ये तो विंडो 10 में इनबिल्ट एंटीवायरस है जो साथ में ही आते हैं। अवास्ट हमें अलग से परचेज करना पड़ता है और थर्टी डे ट्रायल रहता है इसका, इसके बाद में ये भी चार्जेबल हो जाता है। ठीक है, विंडो नाम से कोई एंटीवायरस नहीं है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, तो मैंने इतना ईजी दिया था ऑप्शन ताकि आप समझ सको। दोस्तों हमारा उद्देश्य है कि आप एग्जाम की दृष्टि से तैयार होकर जाएं। अब हम एंटीवायरस से संबंधित दिया है तो आपको एंटीवायरस से संबंधित और भी जितने नाम हैं वो भी पढ़ने पड़ेंगे। एंटीवायरस सिर्फ तीन ही नहीं है, क्विक हील, मैकफी और अवास्ट, ये तीन ही एंटीवायरस नहीं है, एंटीवायरस और भी बहुत है। तो प्रचलित और चर्चित और पॉपुलर जो एंटीवायरस है आपको उनके नाम भी याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में वही भी आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये एक बोट है जो डब्ल्यू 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 को व्यवस्थित तरीके से ब्राउज करता है और सर्च इंजन सूचना की एक इंडेक्स बनाता है। यानी सिंपल सी बात ये जो मैं कह रहा था पहले, वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये हमें इंटरनेट पर सूचना एक्सेस करने का प्लेटफॉर्म देता है। उस पर सूचना को एक्सेस करने के लिए हम एक सर्च इंजन का उपयोग करते हैं और वो search engine as a host होता है, यानी वो मीडिएटर है, वो यूजर से कमांड लेता है, आगे सूचना सर्च करके ला करके फिर यूजर को दे देता है, यानी वो मीडिएटर हो गया जिसको होस्ट बोलते हैं अपन। यानी सर्च इंजन एक होस्ट की तरह वर्क करता है।
एक सर्च इंजन रियल टाइम में तीन काम करता है वो। वो सबसे पहले जैसे सपोज that कि आपने सर्च किया यूपीपीसीएल, तो वो यूपीपीसीएल से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं उनको नैनो सेकंड माइक्रो सेकंड में सर्च करेगा और वो ढूंढ रहा है सबको, दौड़ता हुआ जा रहा है सभी नेटवर्कों के पास, और इस प्रक्रिया को बोलते हैं रेंगना, जिसको इंग्लिश में वेब क्राउलिंग कहा गया है। फिर वो उन सब की कंप्लीट एक वेब इंडेक्सिंग बना देगा, यानी हमें वो सीक्वेंस वाइज शो कर देगा। स्क्रीन पर हम देखते हैं ना माइक्रो सेकंड में इतने हज़ार रिजल्ट, यानी यूपीपीसीएल यूपीपीसीएल से संबंधित कुछ एक वो अपने को वेबसाइट शो कर देता है, जिसको वेब इंडेक्सिंग कहते हैं। आपने उनमें से किसी और पर फर्दर क्लिक किया तो फिर वो नया उससे संबंधित डिटेल खोलता है, जिसको वेब सर्चिंग कहा जाता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि विंडो 10 में मोबिलिटी सेंटर से हम कंप्यूटर में क्या-क्या सेटिंग कर सकते हैं। मोबिलिटी सेंटर यही होती है जो ब्राइटनेस, वॉल्यूम, स्क्रीन का rotation, setting, power saver, screen saver, ये इस तरह की सेटिंग्स उनमें आजकल आ गई है। तो ये सेटिंग विंडो मोबिलिटी सेंटर से हम कर सकते हैं। जैसे स्पीकर जोड़ रखा है तो उसकी वॉल्यूम कैसे सेट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक वायरस का प्रकार नहीं है। देखो वायरस का प्रकार पूछा है, अटैक का नहीं। तो ये फिशिंग जो है ये वायरस का प्रकार नहीं है, हालांकि ये अटैक में ज़रूर आती है, जैसे डिनाइल ऑफ सर्विस हो गया, मेलवर्टाइजिंग हो गए, ट्रोजन हॉर्स, स्पाईवेयर और की लॉगर, ये तीनों के तीनों मालवेयर की श्रेणी में आते हैं। ये तीनों के तीनों वायरस के प्रकार हैं, बस इनमें वायरस करने की जो घुसने की तरीका है ना वो अलग है। की लॉगर क्या करता है कि हमारे की स्ट्रोक को पहचानता है, इसीलिए लोग वर्चुअल कीबोर्ड यूज करते हैं, ऑनलाइन कीबोर्ड यूज करते हैं। ऑनलाइन कीबोर्ड में क्या होता है कि कहीं भी कोई भी अल्फ़ाबेट ऊपर नीचे हो सकता है, याद रखें, ठीक है। तो कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो की स्ट्रोक को, जैसे आपने नेट बैंकिंग यूज करते समय यूजर आईडी और पासवर्ड क्या डाले होंगे तो वो उसको स्ट्रोक में पकड़ लेता है। तो ये फिशिंग जो है ये वायरस का प्रकार नहीं है। ये क्या होता है, ये एक अटैक होता है। किस तरह से, इसमें ईमेल के साथ में हमें कोई लिंक भेजा जाता है जिस पर क्लिक करने के लिए कहते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद व्यक्तिगत जानकारी हमसे भरवा ली जाती है और उस जानकारी को वो हैक कर लेते हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि डेटा के साथ सेल में एम्बेडेड एक विजुअल समरी दर्शाने वाले छोटे चार्ट को क्या कहते हैं। दोस्तों इनको स्पार्क लाइन बोलते हैं और एग्जाम्पल मैं आपको अभी स्क्रीन पर तो इसका कैसे दूं। जैसे छोटा सेल देख रहे हैं ना, तो इसमें यहाँ लाइन होती है जिसके चारों ओर एक है ना छोटी सी लाइन टिमटिमाती रहती है, मैं यही बोलूँगा, समझ गई क्या। छोटी सी लाइन होती है एलईडी टाइप में, जो लाइन टिमटिमाती रहती है, एक तरह से उसको हाईलाइट कर देती है, उनको स्पार्क लाइन बोलते हैं। और एक्सेल 2010 में ये छोटे चार्ट के रूप में आती है, जो किसी चीज़ को सारांश के रूप में एक्सप्लेन कर देती है कि बस आप तो ये देख लो, पूरे चार्ट का निचोड़ यहाँ है।
ठीक है, तो बस दोस्तों ये थे आज के 25 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन पसंद आए होंगे। यदि क्वेश्चन अच्छे लगे हैं, एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आया है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यदि चैनल पर नए हैं तो आप MGV Study Point इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आगे अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप में ये वीडियो शेयर ज़रूर कर दें।